नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को paneer masala बनाना सिखाऊंगी। ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें किन-किन सामग्रियों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले मैंने साढ़े सात सौ ग्राम paneer को लिया है और पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल को डाला है और एक बड़ा चम्मच मक्खन को डाला है। और अब मैं paneer के टुकड़ों को इस तरीके से पैन में बिछा दूंगी। ये देखिए, एक एक कर मैंने paneer के टुकड़ों को डाल दिया है और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है paneer का। और एक एक कर इसे पलटते जाएंगे। ये देखिए मैंने paneer को पलट लिया है और दूसरी तरफ भी इसे फ्राई कर लेना है। और दोनों तरफ फ्राई हो चुका है और इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया। ये देखिए। और फिर से पैन में मैंने चार बड़ा चम्मच ऑयल को डाला है, एक छोटी चम्मच जीरा और खड़े मसालों को मैंने डाला है, दालचीनी, तेज़पत्ता, दो बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, चार लौंग और एक सूखी लाल मिर्च। और ये देखिए चटकना शुरू हो चुका है और मैंने इसमें लगभग ढाई सौ ग्राम प्याज को डाला है इस तरीके से बारीक काट कर। ये देखिए। और अब मैं इसमें नमक को डाल दूंगी। नमक डालने से ये जो प्याज है जल्दी भुन जाएगा। और ये देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। और इसमें मैं दो बड़ा चम्मच मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। और अदरक और लहसुन को भी प्याज के साथ अच्छे से भून लेना है। और अब मैं इसमें सूखे मसालों को मिलाऊंगी। इसके लिए मैंने दो छोटी चम्मच लाल मिर्च को लिया है, एक छोटी चम्मच गरम masala, एक छोटी चम्मच काली मिर्च, एक छोटी चम्मच जीरा और दो छोटी चम्मच धनिया को लिया है। और इन मसालों को ये देखिए इस तरीके से मिला देना है और इसे, इसे भी हल्का फ्राई कर लेना है। फ्राई करते समय ध्यान रहे कि ये जो हमारा सूखा masala है वो जले ना। इसके लिए आप चाहें तो थोड़ा इसे पानी में सूखे मसालों को डालकर तब डालें, इससे masala हमारा बिल्कुल भी नहीं जलेगा। ये देखिए कितना अच्छा इसका खुशबू आ रहा है और ये जो हमारा सूखा masala है लगभग भुन चुका है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। और अब मैं इसमें एक बड़ा चम्मच मैंने बेसन को मिला दिया है।
और बेसन को भी अच्छे से धीमी आंच पर हमें फ्राई कर लेना है ताकि इसका कच्चापन जो है बिल्कुल हट जाए। और अब मैंने आधा कप टमाटो प्यूरे को मिलाया है और इसे भी अच्छे से हमें फ्राई करना है। ये देखिए, लगातार चलाते हुए टमाटर को भी भून लेना है। और अब मैं इसमें मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी को डाला है और इसे लगातार चलाते हुए हमें फ्राई करना है। और अब मैंने इसमें आधा कप दही को डाला है। ध्यान रहे दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और दही को भी इस तरीके से मिलाना है, बिल्कुल आंच को धीमा रखना है ताकि दही हमारा जो है वो ना फटे। और लगातार इसे चलाना है। ये देखिए दही भी हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, भुन चुका है मसालों के साथ। ये देखिए masala हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तेल भी किनारों से छूटने लगा है। और अब मैं इसमें कसूरी मेथी को मिला दूँगी, एक बड़ा चम्मच के लगभग। मैंने कसूरी मेथी को इस तरीके से क्रश करके डाला है। और इसे भी हल्का सा हमें फ्राई कर लेना है। कसूरी मेथी के डालने से इसका जो टेस्ट है और भी अच्छा हो जाता है। और अब मैंने इसमें दो कप पानी को डाल दिया है। और अच्छे से मसालों के साथ मिलाना है। ये देखिए लगातार इसे चलाना है। और अब मैं इसमें ये जो हमारा फ्राई किया हुआ paneer है, इसे डाल देना है। ये देखिए, ये paneer जो है बिल्कुल नरम है। ये घर का बना हुआ paneer है। और paneer को डालने के बाद इसे अच्छे से मसालों में मिला लेना है। ये देखिए, अब इसमें उबाल आना शुरू हो चुका है और अब इसे मैं ढक दूँगी पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुका है। ये देखिए, ये जो masala है और paneer है, ये देखिए कितना अच्छा से पक रहा है ये, और तेल भी अब छूटने लगा है। और इसे फिर से एक बार अच्छे से चला लेना है बिल्कुल, और बिल्कुल धीमी आंच पर फिर से ढककर इसे पाँच मिनट और पकाऊंगी। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये जो इसका ग्रेवी है थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। दोस्तों, paneer masala का जो ग्रेवी है उसे गाढ़ा रखें तो बहुत ज़्यादा स्वाद आएगा। आप चाहे तो इसे पतला भी रख सकती हैं।
ये हमारा बनकर तैयार है।
और ये हमारा, ये देखिए paneer masala बनकर तैयार हो चुका है। कितना लजीज ये हमारा paneer masala बना है। तो दोस्तों, आपको ये recipe कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे like और शेयर ज़रूर करें। और यदि अभी तक आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching my video.